एक बार फिर से स्वागत है आपका जीवन उत्साह नीज़ पर और आज जैसे कि हम आपको लेकर चल रहे हैं करोना वाइरस के प्रभाब को लेकर करोना वाइरस को लेकर पूरी दुनिया में जैसे आप देखी रहे हैं कि एकदम हाहा कार्सी मची हुई है सरकारे हों परशाशन हों अधिकारी हों हर व्यक्ति ये प्यास कर रहा है कि इस तरफ जो भी कदम उठाया जाए वो सकारत्मक हो समाज के लिए हो और समाज की बढ़ाई के लिए हम आज आपको जैसे ले चल रहे हैं शाहतलाई में हमने आपको दिखाया कि जिस जगह पर चैत मंदिर में जहां पर यह नाका जो आप देख रहे हैं यह बड़सर पुलिस के अंतरगत यहां पर नाका आता है और यहां से यह समझे आखरी नाका है मंदर में प्रवेश करने के लिए यहां पर पुलिस कर्मचारी जो भी ड्यूटी पर तैनात हैं इस बात का पूरन और साथ में मंदिर के जो द्वार हैं वो सारी तरह से बंद हैं मैं आपको थोड़ा यह दिखाना चाओंगा यह जो जगह आप देख रहे हैं यहां पर जब मेलों का समय होता था मैं आपको पिछले जो न्यूज हमने कवर की हूं मैं से भी आप मैं दिखाने का प्यास कर र आप यह बात समझ सकते हैं कि करोना वाइरस एक ऐसा मानसिक अटैक हमारे समाज पर हो चुका है जिसको लेकर हम सब को यह एतिहात वर्तनी पड़ रही है और क्यों नहों सवस्ते से बड़ी तो इस दुनिया में कोई चीज है इनी सवस्त इंसान अगर है तो उसके लिए बड़ा कार्या नहीं है आज यह पुलिस कर्मी जो यहां पर ड्यूटी कर रहे हैं पहले तो मैं इनकी ड्यूटी को बिल्कुल सलाम करना चाहूंगा कि पूरा दिन ही धूप में खड़े रहकर यहां पर मेहनत करते हैं हर एक चीज को ध्यान में रख रहे हैं लोगों को प्रिमा शुरू होती है वहां पर ही सदालों को रोका जाता है उनको समझाया जाता है कि आगे जो है वो मंदिर बंध है इसलिए आप आगे ना जाएं लेकिन फिर भी अगर कोई व्यक्ति किसी गुप्त रास्ते से निकलता हुआ यहाने का प्यास करता है तो यहां पर यह स्टैब तरीके से खड़े हुए हैं यानि सब की छुटियां हैं लेकिन इनकी छुटियां नहीं हैं सब के लिए यह बिमारी जो है वो एक रिलेक्स का माध्यम है चाहे वो कोई भी व्यक्ति है लेकिन इनके लिए इस बिमारी में ड्यूटी और बढ़गी है और भी जमेमा लिया है उसके लिए बदाई देना चाहूंगा कि आपने जो निरने लिया है यह सच में ही समाज के हिट के लिए एक बड़ा कारे है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति इस वाइरस से इफेक्टेड हो जाता है या इंफेक्टेड हो जाता है तो वो कई लोगों को नुकसान जो सरानिय कदम उठाया है वो बहुत ही बैटरिन है जंता को सरदालों को हर एक व्यक्ति को इसका सपोर्ट करना चाहिए और हमें इस करोना वाइरस के डर से पहले तो निकलना चाहिए क्योंकि यह बिमारी हमें तभी हो सकती है जब हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर है यह हम स्वस्थ नहीं रहते हैं इसलिए हम यहां पर जर्म फ्री अपने आपको रखें हाथ दोएं समय पे और किसी विक्ति के संपर्थ में आने से बचें जो किसी तरह से भी इंशक्टेड है या किसी विक्ति को इस तरह की स्वस्या है मैं आपको यहां पर एक और भी चीज दिखाना चाहूंगा जिसे कि यह बसे मेलों के टाइम में बहुत ओबर लोडड़ आती थी भरी हुई आती थी और क्योंकि इनको भी माध्यम था लोग आते थे लेकिन आज हालत यह है कि बसें बिल्कुल खाली है यहां पर जो भी लो हो सकता है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर भी आने बाले समय में इस तरह का कोई नियम आए क्योंकि क्रोना वाइरस का कहर पूरे दुनिया के ओपर पूरे विश्व के ओपर जो है वो मंडरा रहा है और हिमाचल प्रदेश में यह सरानी है लेकिन फिर भी हमारे बीश में ब करनी के नुकसान चल रहा है क्या कहना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं मेडिया का धन्यवाद करता हूं जो कि वाबबाल करता हूं और जो कि करोना वारिस का जो अर्दीब बड़ा प्रौब्लम scope प्रभ्लमभ यहांपर बहुत ही एक अच्छा विशर नहीं इनों उठाया है और हम भी पशाशन से इस बात को लेकर इनकी जो ब्यथा है उससे बात करना चाहेंगे कि इन लोगों के बारे में भी जरूर सोचा जाए क्योंकि एक वक्तिन है बैंक से लोन लिया हुआ है अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए अपने एक बसओं की मैंटेनेंस के लिए बहुत सारे कारिया बहुत सारे तोड जोड जुगाड करकर किए विशव पे आई हुई हैं और बाबामल ल्वाल फनानाथ में जो जो फाली पड़ा उइसे वेगा देखने हैं कि यहां की उहने बारे में कुछ सोचे यह हमाएं ऐसे सहाँ द इस दिया जाहें जाए हम Cait News उन्हें कि आंके टेक्स मापकर धी जाए हमें सरकार से ऐसी भी िन्ति करते हैं घे तो जो बात इन्होंने कही है वो बिल्कुल सही है सरकार इसके वपर जोग सके और हमें बिश्वास है कि सरकार इसके उपर जूर कोई निरेड़े लेगी और इन लोगों को भी रहात देगी और खासकर ही जो दुकांदर मैं आपको अभी शातलाई बेमी मैंने आपको दिखाया और यहाँ पर जो दुकांदर लाखोर में का माल लेकर यहाँ पर बैठे हु दुकांदर हैं यहाँ पर जिनने पूरी तयारिया की हुई थी जिननने बहुत मेहनेत इंतजार किया हुआ था इन मेलों को लेकर अपने परिवार को चलाने के लिए जो रोटी रोटी चलाने के लिए चाही होता है उसको लेकर उनको भी हम आपको दिखाएंगे वनेरी तिस तरह से बहुत बहुत जन्यवादा